राधे राधे सभी को। आइए देखते हैं ड्राई मंचूरियन के लिए क्या क्या चाहिए। ये है पत्ता गोभी जो मैंने बारीक काट ली है। ये है गाजर, ये भी मैंने बारीक काट ली है। और ये शिमला मिर्च हैं, ये हरी प्याज हैं जो मैंने बारीक काट ली हैं। ये अदरक है, ये मिर्ची है, ये बारीक कटी हुई मिर्ची है। ये अरारोट है दो चम्मच। ये फूल मैदा है चार चम्मच। ये सोया सॉस है, चिली सॉस, विनेगर। अब हम इन सबको मिक्स करते हैं। और ये सब मैंने इससे काटे हैं, ठीक है। आप चाकू से काट सकते हैं, आपके पास ये है तो आप इससे भी काट सकते हैं। अब सब चीज़ों को मिक्स करते हैं। इसी बाउल में मैं मिक्स करूँगी, इसी में मिक्स कर लेती हूँ। इसी में डाल लेती हूँ गाजर, थोड़ा सा हरा धनिया डालती हूँ, थोड़ी सी हरी प्याज डालती हूँ। बाकी सब चीज़ें हमें जब हम इसको छोंकेंगे तब चाहिएंगी। अब मैं चार चम्मच डाल लेती हूँ फुल मैदा। और अगर बैटर ठीक से नहीं बना तो मैं बाद में थोड़ी और डाल लूँगी। दो चम्मच डालती हूँ अरारोट, इससे बहुत करारापन, क्रंची सा टेस्ट आता है। अब हम इसमें इसमें डालेंगे गरम मसाला आधा चम्मच। आप ज़्यादा तीखा खाना चाहते हैं तो थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं, क्योंकि मिर्ची मसालों से सब में थोड़ा सा टेस्ट तो आ ही जाता है एक्स्ट्रा, लेकिन गरम मसाला ज़्यादा ठीक नहीं है। लेकिन ये मैंने मिर्ची डाली है और आधी चम्मच नमक डाल रही हूँ। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको मैं मिला लूँगी ऐसे हल्के हाथों से, और इस एक चम्मच पानी डाल के बस हल्का सा ऐसे ही, क्योंकि सब्जियों में जो मॉइस्चर है ये उसी से हो जाएगा। मैंने गरम होना रख दिया है तेल। अब मैं इसे सॉफ्ट से ऐसे बहुत दबा दबा के गोलियां नहीं बनानी है इसकी, ऐसे आप हल्के हाथ से बनाएं। अब मैं इस देखो ऑयल गर्म हो गया है, मैं इसमें इन्हें फ्राई कर लूँगी। छोटे छोटे बॉल बना के मैं इसमें इसको डाल दूँगी। ये बैटर ऐसा होना चाहिए, मतलब बिल्कुल सूखा सूखा सा, ज़्यादा पतला हम जैसे पकौड़ी बनाते हैं उतना पतला अगर हम बना देंगे तो इसमें अंदर कच्चापन आ जाएगा और सब्जियां फिर ना दिखाई नहीं देगी कि इसमें सब्जियां हैं। ये जो हम मैदा डालते हैं वही दिखाई देता है। अब देखो ये फ्राई हो रहे हैं, हल्के हाथ से इनको पलटेंगे क्योंकि सब्जियां हैं, अगर हम बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ इसके साथ करेंगे तो ये टूट सकती हैं।
इसलिए हल्के हाथ से मीडियम फ्लेम पे इसको सेकेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा पे ये जल जाएंगे, बहुत ज़्यादा तेज़ पे, और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, बाहर से जल जाएंगे। तो इसलिए हल्का हल्का हम इसको फ्राई होने देंगे। ये देखो फ्राई हो गए हैं। एक चार से पाँच मिनट लगी मेरे को इस तलने में। और इनको हम मतलब थोड़ा और करारा करने के लिए अब जब दूसरे वाले भी हम तल लेंगे तब उसके बाद हम सारों को एक साथ डाल देंगे कढ़ाई में, तब ये क्रंची से हो जाएंगे। और तो अभी मैंने निकाल लिए हैं, मेरे पास इतने ही बॉल और बन जाएंगे, इतना बैटर और है मेरे पास। इसके छोटे-छोटे बॉल बना के मैं इसमें डाल दूँगी। और कोई एक ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल गोली बनाने हैं, आप कैसी भी शेप दे सकते हैं इनको। तो ये भी हाफ हो सीख चुके हैं, अभी कुछ रह रहे हैं, मैं थोड़ा सा पलट दूंगी हल्के हाथ से इनको। तो ये प्रॉपर सिक जाएंगे तब, तब मैं इन्हें निकालूंगी। बच्चों की फरमाइश थी कि आज हमें ड्राई मन्चूरीयन खाना है, तो मैंने सोचा चलो आपके लिए मैं बना देती हूँ। फिर मैंने वीडियो भी बना ली, मैं चैनल पर भी अपलोड कर दूँगी कि भाई हम क्या-क्या बनाते खाते हैं। ये मैंने निकाल लिए हैं सारे एक साथ। अब इस तेल को हम बहुत ज़्यादा सा गर्म करेंगे और सारे मंचूरियन इसमें डाल देंगे ये सारे। जब इसमें थोड़ा धुआं सा निकलने लगेगा तब डालेंगे, तो ये अच्छे करारे हो जाएंगे। देखो अब धुआं निकल रहा है तेल में। अब थोड़े थोड़े करके मैं आराम से डाल दूंगी इसमें। और सारों इससे डालने से एक फ़ायदा होगा कि हमारे जो मंचूरियन है सब पे एक जैसा कलर आएगा। ऐसा नहीं होगा कि कोई ज़्यादा मतलब डा-, डार्क दिख रहा है, कोई लाइट दिख रहा है, ऐसा नहीं होगा। अगर सारों को एक साथ फ्राई करेंगे तो सब पे एक जैसा कलर आ जाएगा। देखो आप देख रहे हैं ना कितना रेड रेड सा कलर आ गया है। और क्रंची तो ये हो ही जाएंगे, खाने में वो ज़्यादा अच्छे लगेंगे। मैं इन्हें ऐसे ही फ्राई कर लूँगी थोड़ी देर, हाँ ऑलमोस्ट पाँच मिनट में हो जाएंगे ये। देखो कितने करारे हो गए ना, वेरी गुड। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं, गैस मैं ऑफ कर दूँगी। अब मैं इन्हें निकाल लूँगी।
अब मैंने जो ज़्यादा तेल था इसमें से निकाल के वो सेपरेट कर दिया और इसमें थोड़ा सा तेल छोड़ा है। अब हम इन्हें छोंकने की तैयारी करते हैं। छोंकने के लिए मैं डालूँगी पहले अदरक, उसके बाद लंबी और छोटी कटी हुई हरी मिर्च, इसी में डाल दूँगी मैं प्याज कटी हुई। इनको थोड़ा सा हम हिला लेंगे। बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है इनको, बस हल्का सा कच्चापन निकल जाए, बस इतना ही भूनना है। अब हम डाल देंगे इसमें शिमला मिर्च, इसमें से हम आधी प्याज डाल देंगे, आधी हम गार्निशिंग के लिए रखेंगे बाद में। हरा धनिया भी इसी में हम डाल देते हैं। अब हम डालेंगे आधा चम्मच छोटी नमक की। नमक मैं इसलिए कम डाल रही हूँ क्योंकि सोया सॉस हम डालेंगे, अभी सोया सॉस में भी नमक होता है, तो इसलिए अब हम एक चम्मच सोया सॉस डाल रहे हैं इसमें। एक चम्मच डालेंगे सिरका, चिली सॉस। चाइनीज़ फूड में सॉस का ही मेन रोल होता है, भर भर के सॉस डालते हैं। अब मैं थोड़ा सा स्वीटनेस के लिए टमाटो सॉस डाली, बोतल में अटक गया, निकलने का नाम ही नहीं ले रहा, पर निकल गया। इससे थोड़ा सा ना स्वीटनेस आ जाएगी इसमें, अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। और ये देखो ग्रेवी अच्छी हो गई है, इसका कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा हो गया है। ये अरारोट है एक चम्मच, इसमें मैं दो चम्मच पानी डाल के इसका एक हल्का सा घोल तैयार कर लूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी। मैं ड्राई बना रही हूँ इसलिए कम पानी डाल रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी वाले बनाने हैं तो आप एक गिलास पानी डाल दीजिए और ये घोल डालिए, तो ये जो आपकी ग्रेवी है थिक हो जाएगी इस घोल से। तो आप ग्रेवी वाले भी बना सकते हैं और ड्राई भी बना सकते हैं। ड्राई के लिए कम पानी डालना है। देखो ये मैंने इसमें डाल दिया है और ग्रेवी देखो अभी से गाढ़ी होनी शुरू हो गई है। आप इसकी देखो थिकनेस देखिए, ठीक है। तो अब ये मेरी जितनी भी ग्रेवी है, अब मैं जब इसमें मंचूरियन डालूँगी तो उस पर कोट हो जाएगी।
जब हम ग्रेवी वाले बनाते हैं तो थोड़ा वो लिक्विड लिक्विड दिखाई देता है। इसे हम स्टार्टर के रूप में खा सकते हैं, ग्रेवी वाले के साथ हम मतलब रोटी के साथ या पराठों के साथ खा सकते हैं। अब देखो मैंने इसमें डाल के मैं इन्हें अच्छे से मिला रही हूँ। थोड़ी देर ही दो मिनट में बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। थोड़ी देर में इनको ऐसे ही फ्राई करती रहूँगी जिससे थोड़ा अंदर तक चले जाएं सॉसेस इसमें, और फिर ये प्लेटिंग के लिए तैयार हो जाएंगे। प्लेट तैयार हैं क्योंकि अब पायल खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं इन्हें। अब देखो बने ना है बिल्कुल होटल जैसे, जैसे होटल में सर्व होते हैं ड्राई मन्चूरीयन। देखो कितने अच्छे लग रहे हैं ना, देख के भूख लग रही है तो आ जाओ आप भी खा लो। अरे या मेरे को टाइम बता दो, जब आप आओगे मैं तभी बना दूँगी। देखो ये अब मैं प्लेट में डालना स्टार्ट कर दिए हैं। देखो दो प्लेट देख रहे हो ना, एक अभय के लिए है, एक पायल के लिए है। ये बन के तैयार हैं गर्मा गर्म ड्राई मन्चूरीयन। अब मैं इसे थोड़ा सा प्याज से गार्निश कर दूंगी। ये तैयार हैं, आइए आप ज़रूर खाइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते फ्रेंड।